सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाकर ऑल को ऑन कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thank you.
Hello Friends, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे neck design की फुल कटिंग और स्टिचिंग, जिसके लिए मैंने ये पेस्टिंग वाली बुकरम ली है और इसको हमने बीच में से फोल्ड कर लिया है और लेंथ इसकी मेरे पास सेवन एंड हाफ इंच है और ब्रॉडनेस इसकी फोल्ड में फोर इंच है। अब हम जहाँ पर अपने नेक की ब्रॉडनेस का निशान लगाएंगे टू पॉइंट फाइव इंच और लेंथ रखेंगे सिक्स पॉइंट टू इंच। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग अपने नेक की ब्रॉडनेस और लेंथ लीजिएगा जैसे आप पहनना चाहते हैं। और इस तरह से हम एक बॉक्स ड्रॉ करेंगे और इस तरह से बॉक्स ड्रॉ करने के बाद जहाँ पर हम एक ऐसे राउंड शेप देंगे और जहाँ पर हम पौने इंच का गैप रखते हुए इस तरह से एक बाउंड्री लाइन ड्रॉ करेंगे। जी देखिए, इस तरह से लाइन ड्रॉ करने के बाद मैंने ये ढक्कन लिया है जिसके साथ हम बंद वाली साइड से इस तरह से कटवर्क बनाना स्टार्ट करेंगे। जी देखिए ऐसे। अब हम इस तरह से निशान लगाकर इस नेक की कटिंग करेंगे। जी देखिए, जो हमने कटवर्क ड्रॉ की है सेम इनके ऊपर हम इसकी कटिंग करेंगे, जैसे हमने ड्रॉ किए हैं सेम उसी तरह से। जी देखिए, इस तरह से हमने अपने नेक की कटिंग कर ली है। अब इसको हम अपनी मैचिंग फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। जी देखिए, इस तरह से हमने पेस्ट कर लिया है और दोनों साइड राउंड में हमने जी हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा है और इस फैब्रिक को हम इस तरह से टर्न करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। देखिए, ऐसे सिलाई लगाने के बाद इस नेक को हम इस तरह से फोल्ड करते हुए इसका सेंटर का निशान लगाएंगे इस तरह से, और जहाँ से ऊपर एक नोचस लगाएंगे और एक सेंटर में निशान लगाएंगे। जी देखिए, अब मैंने जो कुर्ती ली है, ये कुर्ती की फ्रंट साइड है, दोनों साइड हम 2.5 इंच का इस तरह से निशान लगाएंगे और जी इसका सेंटर पॉइंट है। अब हम नेक को इस तरह से रखते हुए सबसे पहले हम ऊपर सिलाई लगाएंगे। जी देखिए, इस तरह से रखते हुए और एक सिलाई हम सेंटर में लगाएंगे। जी देखिए, अब हम अपने नेक के पास पास यानी कि एक राउंड में इस तरह से सिलाई लगाएंगे, जिसके साथ जो हमारा नेक है वो ही फिनिशिंग के साथ रेडी होगा। जी देखिए, इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अब हमने जो कटवर्क ड्रॉ किए हैं, अब सेम इनके साथ साथ हम सिलाई लगाएंगे इनके पास पास। जी देखिए, इस तरह से ये सिलाई हम बहुत ही बारीक वफीर के साथ लगाएंगे। मोटा टांका कर कर हमने ये सिलाई नहीं लगानी, बहुत ही बारीक वफीर के साथ हम सिलाई लगाएंगे, तभी जो हमारा neck design बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी होगा। जी देखिए, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद इस सिलाई को हम जहाँ से डबल करेंगे, जो हमने कटवर्क के साथ सिलाई लगाई है। जी देखिए, इस तरह से हमने सिलाई को डबल कर दिया है। अब जहाँ से हम हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए इस तरह से नेक की कटिंग करेंगे। जी देखिए ऐसे। अब जहाँ पर भी हम छोटे छोटे नोचेस लगाएंगे, ध्यान रखें जो हमने सिलाई लगाई है वो सिलाई हमारी कट नहीं होनी चाहिए। बहुत ही केयरफुली हम जहाँ से कटिंग करेंगे। अब इस नेक को हम रॉन्ग साइड इस तरह से टर्न करेंगे। सबसे पहले हम इस तरह से अच्छे से नोचेस लगा लेंगे ताकि जो कट वर्क है अच्छे से फोल्ड हो जाए फिनिशिंग के साथ। जी देखिए, इस तरह से हम रॉन्ग साइड से टर्न करेंगे सारे कट वर्क को। जी देखिए, इस तरह से हमने टर्न कर लिया है। अब हम एक बार इसे प्रेस के साथ अच्छे से उठा लेंगे। जी देखिए, हमने प्रेस के साथ इसे अच्छे से फिनिश कर दिया है। जी देखिए, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे जो कटवर्क रेडी हुए हैं। अब हम जहाँ पर एक रफ सिलाई लगाएंगे, इस सिलाई को हम तुरपाई करने के बाद हटा देंगे।
जी देखिए, इसी के साथ ही हमारा जो neck design बनकर रेडी हो चुका है। आप सेम डिज़ाइन अपने स्लीव के ऊपर या फिर अपने प्लाजो या सलवार की मूरी के ऊपर भी इसे बना सकते हैं। जो मैंने ये डिज़ाइन सलवार की मूरी पर बनाया है वो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। अगर आपने नहीं वो वीडियो नहीं देखी तो आप उस वीडियो को, को भी एक बार चेक कर सकते हैं। और स्लीव के ऊपर जो मैंने बनाया है उसकी वीडियो मैंने आपके साथ पहले शेयर की हुई है, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। अगर आपको हमारा ये डिज़ाइन और वीडियो बनाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को आगे ऐसे ही स्टिचिंग की वीडियोस देखने के लिए। Thank you, thanks for watching.